अगर आप अपने शरीर के किसी भी हिस्से के अनचाहे बालों को साफ करने के लिए थ्रेडिंग करती हैं, रेजर का सहारा लेती हैं, तो थोड़ा सा रुक जाइए, आज का वीडियो आपके लिए है। हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? क्या आपके हाथ पैर पे काफ़ी ज़्यादा बाल है, फेस पे हेयर्स की ग्रोथ है, पीठ पे बहुत ज़्यादा बाल है और इसको साफ करने के लिए आप कोई होम रेमेडी की तलाश में है जो कि अनचाहे बालों को साफ करे बिना स्किन को नुकसान पहुंचाए, तो आप बिल्कुल सही जगह पे आई हैं। टाइटल और थंबनेल देख के आपको आइडिया लग गया होगा। तो जी हाँ, आज बिल्कुल आप लोग के पसंदीदा रेमेडी शेयर कर रही हूँ, आप लोग को बहुत पसंद आने वाला है। इसे बनाना बहुत ईजी है, बस तीन से चार चीज़ें लगेगा, बन के रेडी हो जाएगा। इसे बनाने के लिए सबसे पहले हमें एक क्लीन बाउल लेना है और इसमें जो इसकी मेन इंग्रेडिएंट जाएगा फ्रेंड वो है, हम यहाँ पे ले रहे हैं सफ़ेद नमक, यानी कि खाने वाला नमक। नमक में जो गुण होता है वो हमारे facial hair के जड़ को कमज़ोर करता है और जब बाल जड़ से कमज़ोर होता है ना तो आराम से निकल जाता है बिना स्किन को नुकसान पहुंचाए, दर्द बिल्कुल भी नहीं होता है और आराम से बाल हट भी जाता है। तो आधा स्पून हम यहाँ पे नमक लिए हैं, आप यहाँ पे सेंधा नमक भी ले सकते हैं। आमतौर पे चेहरे के अनचाहे बाल हुआ या तो हाथ पैर के बाल, इसको साफ करने के लिए हमें सिर्फ एक ही आसान रास्ता दिखाई देता है, थ्रेडिंग या रेजर, जो कि ये हमारी स्किन के लिए सुरक्षित भी नहीं होता है और ये परमानेंट सलूशन भी नहीं है। परमानेंट हटाना चाहती हैं तो आपको होम रेमेडी के तरफ जाना पड़ेगा, क्योंकि ये बालों को जड़ से क्लीन करता है और दोबारा से जो ग्रोथ होती है उसकी मात्रा बहुत कम होता है, क्योंकि नेचुरल चीज़ें जो होता है वो हमारे स्किन के लिए बेस्ट होता है। तो हम यहाँ पे शहद लिए हैं प्लस नमक है, दोनों को अच्छे से मिक्स कर लेना है। अब इसमें तीसरी चीज़ क्या जाएगा उसे दिखाने से पहले छोटा सा रिक्वेस्ट है कि अगर ये वीडियो आप लोग को थोड़ा सा भी हेल्पफुल लगे तो एक लाइक करके अपने फैमिली में शेयर कर दीजिएगा। हम यहाँ पे ले रहे हैं थोड़ा सा हल्दी पाउडर जो कि वाइट टर्मरिक है। अगर आपके पास ये ना हो तो जो मार्केट में गांठ वाला हल्दी आता है ना, उसका भी पाउडर बनाकर आप यहाँ पे यूज कर सकती हैं, क्योंकि बहुत सारे लोगों का एक क्वेश्चन होता है कि वाइट टर्मरिक क्या होता है और ये कहाँ पे मिलेगा। तो देखिए, अगर आपको थोड़ा सा इसे खोजने में दिक्कत हो रहा है वैसे आपको मार्केट में ये भी मिल जाएगा, लेकिन अगर आप ये नहीं लेना चाहती हैं तो फिर आप गांठ वाला हल्दी का यूज करिएगा। पर किचन का जो हल्दी है जिसे हम किचन में यूज करते हैं इसमें कलर होता है, वो वाला हल्दी आपको यहाँ पे नहीं लेना है। तो हम यहाँ पे थोड़ा सा पिंच ऑफ ही हल्दी लिए हैं। अगर किचन का ले रही हैं तो बहुत कम लीजिएगा, ठीक है। वाइट टर्मरिक में कोई कलर नहीं होता है, वो हमारे स्किन के लिए अच्छा भी होता है। हल्दी में एंटीसेप्टिक गुण होता है जो कि अनचाहे बालों को हटाने के बाद एक भी दाना नहीं निकलेगा और आपका स्किन डार्क भी नहीं पड़ेगा। तो हल्दी लेने के बाद इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। उसके बाद हम यहाँ पे लिए हैं एक से डेढ़ चम्मच भर के टमाटर का रस, यानी टोमेटो पल्प मैं यहाँ पे ली हूँ, रस भी है उसका पल्प भी है। तो उसके लिए आपको क्या करना है, एक टमाटर लीजिएगा, पानी से धुलकर उसे कद्दूकस कर लेना है और छान लेना है, क्योंकि हमें मोटा वाला भाग बिल्कुल भी नहीं चाहिए और टमाटर का बीज भी नहीं लेना है। तो छन्ने से छान लीजिएगा या तो कोई कॉटन का कपड़ा भी ले सकती हैं छानने के लिए। छान कर एक डेढ़ चम्मच टमाटर का रस इसमें हम लिए थे और इसमें हम थोड़ा सा ही वाइट वाला कोलगेट ले रहे हैं। ज़्यादा हम यहाँ पे कोलगेट नहीं लिए हैं, आप लोग देख सकते हैं। कोलगेट की क्वांटिटी बहुत कम है। इसमें कुछ ऐसी चीज़ें और जाएगी जो कि बालों को इतना आराम से निकाल देगा कि आपको पता भी नहीं चलेगा। दर्द तो बिल्कुल भी नहीं होगा और स्किन भी रेड नहीं होता। बहुत सारे लोगों के साथ ये समस्या होता है कि जब भी वो बाल को हटाते हैं ना तो स्किन काफ़ी ज़्यादा रेड हो जाता है, स्किन बड़ा अजीब सा हो जाता है। स्किन रेड भी नहीं होगा और जो बाल है ना वो आराम से हट भी जाएगा। तो इन सभी को हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। थोड़ा सा गुठली आप लोग को दिख रहा होगा तो उस केस में आपको अच्छे से मिक्स करना है ताकि ये जो गुठली है ख़त्म हो जाए, क्योंकि इसमें जो हम कोलगेट लिए थे वो गुठली सी बन गई थी। अब इसे मिक्स करने के बाद इसे हम रख देते हैं साइड में और दूसरा सलूशन तैयार कर ले रहे हैं। देखिए दो तरह का रेमेडी आज मैं आप लोग को बता रही हूँ। एक जो है बालों को हटाने के लिए हमें यूज करना है और दूसरी रेमेडी बालों को क्लीन करने के बाद उसके ग्रोथ को रोकने के लिए हमें यूज करना है, ठीक है। तो दो घरेलू रेमेडी है, दोनों आप फॉलो जरूर करिएगा। दूसरे बाउल में हम लिए हैं ये रेमेडी जो है ना, ये बालों को आने से रोकेगा, उसके ग्रोथ पे काम करेगा। तो इसमें हम एक चम्मच टमाटर का रस लिए हैं, प्लस एक चम्मच इसमें हम गुलाब जल लिए हैं। दोनों को अच्छे से मिक्स कर लेना है। मिक्स करने के बाद इसमें चुटकी भर हम ले रहे हैं सफ़ेद नमक। देखिए जो जो इंग्रेडिएंट हम यहाँ पे ले रहे हैं सारा नेचुरल है और आपके पास इजीली मिल भी जाएगा। तो हम यहाँ पे बिल्कुल चुटकी भर नमक ले रहे हैं और डालकर इसे हमें मिक्स कर लेना है। टमाटर जो होता है उसमें स्किन वाइटनिंग प्रॉपर्टीज पाया जाता है और गुलाब जल जो होता है वो हमारे पोर्स को टाइट करता है, स्किन में नमी बना के रखता है, स्किन को ड्राई नहीं होने देता है और साथ में नमक जो है वो हमारे facial hair के जड़ को कमज़ोर करता है। इन तीनों को मिक्स कर लीजिएगा। उसके बाद से इसे आप, आपको लगाना कैसे है और इसे कितने एज के लोग लगा सकते हैं, इस तरह का वीडियो आपको यहीं पे देखने को मिलेगा जो कि काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होता है, नेचुरल होता है। तो अभी ये दोनों सलूशन बन के पूरी तरह से रेडी हो गया है। इसे बनाकर आपको रखना नहीं है, थोड़ा सा बनाइएगा कि एक बार के यूज में ख़त्म हो जाए, फालतू में ज़्यादा बनाकर रखने की क्या ज़रूरत है। तो अब चलिए देख लेते हैं कि लगाने का प्रोसेस क्या है। तो अभी हम रेडी हो गए हैं फ्रेंड। क्या आपके साथ भी ये समस्या होता है कि वैक्स करने के बाद इस तरीके से बाल आ जाता है? हर किसी के साथ ये प्रॉब्लम होता है। जब भी हम फेस पे वैक्स करते हैं, हाथ पैर पे, तो इस तरीके से बाल निकलने लगता है। लेकिन क्या आपको पता है कि अगर हम नेचुरल तरीके से इसे साफ करें तो ग्रोथ काफ़ी ज़्यादा कम हो जाएगी। तो अभी हम स्किन को अच्छे से क्लीन कर लिए हैं, साफ कर लिए हैं और पानी को सुखा लेना है। उसके बाद आपको क्या करना है, जो hair removal सोल्यूशन है जिससे कि हम बालों को हटाने वाले हैं, उसे लेकर इसे हमें अच्छे से लगा लेना है, ठीक है। अच्छे से लगाकर थोड़ा सा पतला लेयर में लगाकर और छोड़ देना है करीब तीस मिनट के लिए। इसका जो कलर है ना, आप लोग देख सकते हैं, इतना अच्छा ये काम करता है फ्रेंड कि जितना भी मैं इसका तारीफ करूं उतना कम है। आप जब इसे लगाना शुरू करेंगी तो आपका भी ये फेवरेट हो जाएगा, क्योंकि बहुत ही अच्छा काम करता है, मुझे बहुत पसंद है और जो मुझे अच्छा लगता है वही आप लोग के साथ मैं शेयर भी करती हूँ। तो अभी मैं थोड़ा सा लगाकर आपको लाइव डेमो दिखा रही हूँ, बाकी आप इसे लगाकर अच्छे से हाथ पैर के बाल को हटा लीजिएगा। पर एक प्रॉब्लम आपके साथ हो सकता है, अगर आप अपने फेस पे बहुत बार थ्रेडिंग और वैक्सिंग करा चुकी हैं तो एक बार में काम नहीं करेगा, ठीक है। अभी ये जो ग्रोथ आप लोग देख रहे हैं, इस पे किसी भी तरह का वैक्स और थ्रेडिंग नहीं हुआ है, ये नेचुरल ग्रोथ है। तो इसलिए मैं हर एक वीडियो में आप लोग से यही बोलती हूँ कि नेचुरल तरीके से बाल हटाया करिए, उसका ग्रोथ जो है ना वो आराम से कम हो जाएगा और जो उसका जड़ है दोबारा से जो बाल आता है नेचुरल तरीके से हटाने के बाद, उसमें कोई जान नहीं होता है, उसका जड़ इतना ज़्यादा कमज़ोर होता है कि वो बाल आराम से क्लीन हो जाता है। तो अभी इसे लगाकर हम 30 मिनट के लिए छोड़ दिए थे और स्किन पे थोड़ा सा सूख भी गया है। तो अब चलिए देख लेते हैं कि क्लीन कैसे करना है, क्लीन करने का प्रोसेस क्या है और किस तरीके से आपको क्लीन करना है ताकि बाल आराम से रिमूव हो जाए। तो एक एक प्रोसेस दिखा रही हूँ, बाद में कमेंट करके ये मत पूछिएगा कि ये काम नहीं किया, कैसे हटाना है, किस तरीके से लगाना है। तो अभी हम यहाँ पे ले लिए हैं एक वाइट हैंकी, आप लोग देख सकते हैं, क्योंकि आप लोग को रिजल्ट भी तो दिखाना है। और हैंकी के थ्रू हम बालों के अपोजिट डायरेक्शन में क्लीन कर रहे हैं और काफ़ी सारा बाल लाइव रिजल्ट है। यहाँ पे वीडियो किसी भी तरह का कट नहीं हुआ है, ज़्यादातर बाल यहाँ पे निकल गया है और स्किन भी काफ़ी हद तक साफ लग रहा है। जब आप इसे रेगुलर बेस पे लगाएंगी ना तो आपको बहुत अच्छा ये रिजल्ट देगा। धीरे धीरे बाल की ग्रोथ कम होती जाएगी, आपका स्किन ब्राइट होता जाएगा और जो डार्कनेस की समस्या है वो परमानेंटली ख़त्म हो जाएगा, आपका स्किन फेयर होगा, खूबसूरत होगा। तो अभी हम बाल को हटा लिए हैं और उसके बाद से स्किन को क्लीन कर लेना है। और जो दूसरा वाला सलूशन था उसे हम कॉटन की सहायता से जहाँ के बाल हटा है उस एरिया पे हम लगा लेंगे। एक क्या काम करेगा कि बालों को आने से रोकेगा। जब बाल जड़ से निकला है तो वहाँ का जो पोर्स है ओपन हो गया होगा और जब पोर्स के सहारे सलूशन अंदर जाएगा तो बालों के जड़ों को ये नष्ट कर देगा, क्योंकि इसमें नमक है।
I hope आप लोग को यहाँ तक क्लियर हो गया होगा। दो तरह का सोल्यूशन आज आप लोग को मैं बताई हूँ। इसी बात पे वीडियो को एक लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। न्यू है चैनल पे तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। यहाँ पे आपको इसी तरह का वीडियो रेगुलर बेस पे देखने को मिलेगा। इसे लगाकर आपको ऐसे ही छोड़ देना है, दस पंद्रह मिनट के लिए छोड़ दीजिएगा। उसके बाद से स्किन को क्लीन कर लीजिएगा। I hope आप लोग को ये वीडियो पसंद आई हो, अच्छी लगी हो, लाइक और शेयर जरूर करिएगा। चैनल पर न्यू है, मुझे पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पे देखना चाहते हैं कमेंट करके जरूर बताइए।